नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका LERNIFY के यूट्यूब चैनल में। यह है अपनी आधुनिक भारतीय इतिहास की सीरीज़, जिसमें आज हम देखने वाले हैं सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलनों की कड़ी में प्रार्थना समाज, वेद समाज, आर्य समाज और सत्यशोधक समाज के बारे में। इससे पहले वाला जो लेक्चर था उसमें हमने यंग बंगाल आंदोलन के बारे में और ब्रह्म समाज आंदोलन के बारे में हमने जानकारी हासिल कर ली थी। साथ ही साथ उस लेक्चर में हमने ये भी देखा था कि ये जो धार्मिक सामाजिक आंदोलन शुरू हुए वो उनके पीछे कारण क्या थे, क्यों शुरू हुए वो, है ना। तो उनके कारण भी हमने जान लिए थे। अगर वो लेक्चर आपने नहीं देखा तो आप जाइए और वो लेक्चर आप देखिए, ताकि एक बेस आपका बनेगा, है ना, तो आपकी आप कनेक्ट कर पाओगे। <coughs> और उसी लेक्चर के आगे का ये है, आप उसे उस लेक्चर का पार्ट 2 आप इसे कह सकते हैं, है ना। तो हमने देख लिया था यंग बंगाल आंदोलन के बारे में। हेनरी विवियन डेरोजियो कलकत्ता हिंदू कॉलेज जो थी उसमें वो यूरेशियाई शिक्षक हुआ करते थे। फिर उनके अनुयायियों ने मिलकर डिबेटिंग क्लब वगैरह की स्थापना करी और वो जो भी थे उनकी जो भी भारतीय समाज में बुराइयां हुआ करती थी उसका विरोध किया करते थे, परंतु वो ज़्यादा आगे तक नहीं जा पाया था, अपना प्रभाव ज़्यादा नहीं छोड़ पाया। फिर एक और महत्वपूर्ण धार्मिक सुधार आंदोलन और जिन्हें अग्रदूत भी कहा जाता है वो आए, उनका नाम था राजा राममोहन राय और उनको राजा की उपाधि किसने दी थी तो अकबर द्वितीय ने, है ना। उनके पेंशन से रिलेटेड मामले में वो जा रहे थे कहाँ पर, इंग्लैंड तब, ठीक है साहब। फिर राजा राममोहन राय ने ब्रह्म समाज की स्थापना करी 1828 में। हालांकि उन्हें 1815 में आत्मीय सभा का गठन किया था, उसे ही आगे चलकर 1828 में ब्रह्म समाज का नाम दिया जाता है। और उन्होंने भी वो सेम सुधार जो है वो सुधार इनके मैक्सिमम के ऑलमोस्ट सबके सेम ही रहेंगे, सबके एकदम आपको रटने नहीं बैठना है। ये सब लोग जो है वो जाति प्रथा का, छुआछूत का, सबका विरोध करने वाले हैं। जहाँ जहाँ थोड़ी सी अलग चीज़ होगी वो मैं आपको बताता रहूँगा, है ना। फिर देखिए कल के लेक्चर में हमने ये देखा था कि ब्रह्म समाज आगे चल के बाद में देखिए देवेंद्र नाथ टैगोर होते हैं और उनके बाद में केशव चंद्र सेन होते हैं। और केशव चंद्र सेन जो है वो बंगाल से ब्रह्म समाज को बाहर लेके जाते हैं, है ना। और जहाँ जहाँ केशव चंद्र सेन जाते हैं वहाँ वहाँ कोई ना कोई दूसरे आंदोलन की स्थापना होती है। तो उसी कड़ी में आज हम देखेंगे कि वो 1867 में बॉम्बे, है ना, जो आज आपका मुंबई है, उस काल में बॉम्बे प्रेसिडेंसी हुआ करती थी, उसमें 1867 में वो यात्रा पे आते हैं और वहाँ पर फिर जो है उन्हीं की प्रेरणा से स्थापना होती है प्रार्थना समाज की। तो आज हम शुरू करने वाले हैं यहीं से, प्रार्थना समाज से, ठीक है साहब। केशव चंद्र सेन जो है उनकी यात्रा होती है 1867 में बॉम्बे में और वहाँ पर स्थापना होती है प्रार्थना समाज की। इसका संस्थापक होते हैं डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग महादेव गोविंद रानाडे। अगर आप थोड़े से भी अवेयर हैं तो आप नाम देख के पहचान सकते हैं कि ये कौन से राज्य का व्यक्ति होगा, तो है ना, ये रानाडे वगैरह जहाँ जैसे ही नाम आए आप समझ लेना कि महाराष्ट्र के हैं। तो आत्माराम पांडुरंग महादेव गोविंद रानाडे ये इसके महत्वपूर्ण संस्थापक हुआ करते थे, है ना। केटी तेलंग भी जो है इनके संस्थापकों में से एक हुआ करते थे। हालांकि वो आज उन्होंने जो है औपचारिक रूप से कभी कोई पद ग्रहण नहीं किया इसमें प्रार्थना समाज में, परंतु वो इससे जुड़े हुए जरूर थे। केटी तेलंग जो इनकी सभाएं वगैरह होती थी उसमें आते रहते थे केटी तेलंग साहब, ठीक है। जो रानाडे थे, एमजी रानाडे, इनका पूरा नाम महादेव गोविंद रानाडे है ना। महादेव गोविंद रानाडे जो है इनको पश्चिम भारत के पुनर्जागरण का अग्रदूत कहा जाता है। जिस प्रकार से भारत के पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे कहा जाता है? राजा राममोहन राय को। उसी प्रकार रानाडे जो थे, जस्टिस रानाडे, इनको कहा जाता है पश्चिमी भारत के पुनर्जागरण का अग्रदूत। और आरजी भंडारकर इसके एक और नेता हुआ करते थे, है ना। चंदावरकर एक और नेता हुआ करते थे। आगे जानेंगे नेताओं के बारे में हम और, है ना। तो ये नेताओं के नाम देखिए आपको याद रखना है, यूपीएससी पूछ लेगी, दो तीन नेताओं के नाम आपको देके पूछ लेगी कि निम्नलिखित में से प्रार्थना समाज में से जुड़े हुए कौन कौन से नेता थे, है ना। दादाभाई नौरोजी, आत्माराम पांडुरंग, कुछ भी नाम दे देगी वो, ठीक है, आपको कंफ्यूज कराने के लिए। आपको पता ही है फिर कैसे खेला खेलती है यूपीएससी, है ना, खेला होबे फिर तो वही होता है। तो अब इस प्रार्थना समाज के दो मुख्य अंग हुआ करते थे, एक तो प्रार्थना यानी उपासना और दूसरा सामाजिक सुधार। यानी एक तो प्रार्थना पर यह बल दिया करते थे, दूसरा होता था सामाजिक सुधार के सामाजिक सुधारों पर बल दो। और सामाजिक सुधार में क्या आएगा? वही सती प्रथा, जातिवाद, छुआछूत, बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह, ये सब चीज़ें जो है हुआ करती थी, है ना। अब देखिए प्रार्थना समाज के महत्वपूर्ण जो इसके सदस्य हुआ करते थे, इनसे जुड़े हुए महत्वपूर्ण लोग, उनमें आत्माराम पांडुरंग थे, वासुदेव बाबाजी नौरंगे, ये नाम आपको याद रखने, वासुदेव बाबाजी नौरंगे, राम कृष्ण गोपाल भंडारकर, इन्हीं को तो आरजी भंडारकर कहा जाता है, आरजी भंडारकर, रामकृष्ण गोपाल भंडारकर, महादेव गोविंद रानाडे, वामन अबाजी मोदक, नारायण गणेश चंदावरकर, है ना। तो गणेश और मोदक, गणेश जी को तो मोदक प्रसिद्ध क्या कहते हैं उसे, अच्छे लगते हैं ना वही तो मोदक, तो नारायण गणेश चंदावरकर, है ना, एनजी चंदावरकर जो हुआ करते थे। तो ये नाम आपको याद रख लेने हैं। बाद में देखिए रानाडे ने स्पष्ट कर दिया किया कि अधिकांश जो विद्यमान कुरीतियां हैं वो प्राचीन प्रथाओं और विश्वासों के प्रतिकूल है। जो बुराइयां समाज में हैं वो प्राचीन जो हमारे ग्रंथ हैं उनके ही प्रतिकूल है। ये ऐसा क्यों कहते थे? ताकि लोग स्वीकार कर पाए, क्योंकि लोग क्या ऐसा थे कि हमारे धर्म में ऐसा ही लिखा है जी, हम तो इसलिए ये बात कर रहे हैं, सती प्रथा ऐसा ही है, ग्रंथों में लिखा है। परंतु इन्होंने कहा नहीं, ऐसे कोई बात ही नहीं है, है ना। फिर उन्होंने इस संबंध में स्त्रियों की परतंत्र जो स्थिति हुआ करती थी, परतंत्र मतलब किसी दूसरे के अधीन होना, वो परतंत्र है, खुद के अधीन होना स्वतंत्र होता है, है ना। स्त्रियां आज भी परतंत्र ही तो हैं पुरुषों के, और इसमें सिर्फ पुरुषों की गलती नहीं है, स्त्रियां सबसे बड़ी जो है इसमें दोषी हैं परतंत्र होने में। आज भी आप कहोगे, आसपास में आप देखोगे तो किसी भी लड़की को उसका पति जो है उससे ज़्यादा पढ़ा हुआ होना चाहिए, उससे ज़्यादा कमाने वाला होना चाहिए, उससे ज़्यादा बड़ी नौकरी वाला होना चाहिए। ऐसे सोच है लोगों की। अगर माँ बाप भी बेटी के लिए देखते हैं तो यही देखते हैं कि लड़का इससे ज़्यादा पढ़ा हुआ है कि लड़का हाइट में ज़्यादा है कि नहीं है, है ना, इस प्रकार से देखते हैं। लड़का इससे ज़्यादा हेल्दी है कि नहीं है, इस प्रकार की सब चीज़ें देखते हैं। ये क्या दिखाता है? ये मानसिकता यही तो दिखाती है कि लड़की हमेशा उसके अंडर में ही रहे, परतंत्र की स्थिति में ही रहे। तो इसमें दोषी खुद स्त्रियां ही हैं। लड़की खुद ये चाहेगी कि मेरा पति ज़्यादा कमाने वाला हो, मुझसे ज़्यादा पढ़ा लिखा हुआ हो, ये क्यों नहीं कि पति से ज़्यादा पत्नी पढ़ी हुई हो सकती है, है ना। तो इसमें खुद वो भी दोषी हैं, समाज तो है ही है, वो खुद भी दोषी है इसमें, वो खुद ही आगे उभरने की कोशिश नहीं करती है ना। तो परतंत्र की स्थिति, साथ ही साथ बाल विवाह, विधवा पुनर्विवाह का जो निषेध हुआ करता था उसके ये विरोध में हुआ करते थे। जो जातिगत संकीर्णताएं हुआ करती थी उसके आधार पर जो सजातीय विवाह हुआ करते थे उनके भी ये विरोध में थे कि क्यों सजातीय विवाह ही होने चाहिए, अंतर्जातीय विवाह क्यों नहीं होनी चाहिए। <coughs> स्त्रियों की शिक्षा, जो अशिक्षा स्त्रियों की हुआ करती थी, इसके विरोधी थे ये, है ना। विदेशी यात्रा का निषेध लगाया हुआ था कि समुद्र पार करके मत जाना, नहीं तो पाप लग जाएगा, ये वो, है ना। स्त्रियों पर जो विभिन्न प्रकार की वर्जनाएं लगाई गई थी कि घर से बाहर नहीं निकलना है, घूंघट डाल के रखना है, है ना, ये सब चीज़ें। और अंतर जातियों के बीच में जो खान पान पर प्रतिबंध हुआ करते थे कि ब्राह्मण है वो ब्राह्मण के घर पे ही खाएगा या क्षत्रिय के घर पे खा सकता है, ये तथाकथित नीची जातियाँ तथाकथित ऊंची जातियाँ के साथ नहीं खा सकती थी, है ना। खान पान संबंधी प्रतिबंध होते थे ना। साथ ही साथ छुआछूत, इस प्रकार की जो बुराइयां हुआ करती थी, इसका विरोध किया एमजी रानाडे ने। तो महत्वपूर्ण अगर चेहरा आप इसमें देखो तो वो एमजी रानाडे ही हैं, है ना, महादेव गोविंद रानाडे, ठीक है। रानाडे ने जो नृत्य और मद्यपान हुआ करते थे उसका भी उन्होंने विरोध किया कि भैया ये जो नाच गाना करके जो पार्टियां वार्टियां होती हैं ना, ये गलत है। देखिए इतिहास में याद रखो, अशोक ने भी इन सब पर प्रतिबंध लगाया था और साथ ही साथ औरंगजेब ने भी प्रतिबंध लगाया था इनके ऊपर, जो नृत्य और मद्यपान संबंधित चीज़ें हुआ करती थी, जो समारोह हुआ करते थे उन पे, और जो विवाह में फिजूल खर्ची हुआ करती थी उसके विरुद्ध भी आंदोलन चलाया था इन्होंने, एमजी रानाडे ने। देखिए ये विवाह पे फिजूल खर्ची जो की जाती है, जिसके पास पैसा है वो तो कर लेता है, परंतु उसकी वजह से आसपास वाले लोगों पे दबाव बढ़ जाता है कि देखिए उसने तो इतनी धूमधाम से शादी करी थी, ये खाने में ये 10 प्रकार की सब्जी थी और ये था और खूब वेस्ट होता है, तो हमें भी यही करना पड़ेगा। गांव में भी बुफे सिस्टम लगाया जाता है, क्यों? अपने आप को ऊंचा दिखाने के लिए। तो फिर उधार लेके पैसा लगाया जाता है और फिर वो चुकाते चुकाते मर जाते हैं। तो ये फिजूल खर्ची जो हुआ करते थे इसके विरोध में भी उन्होंने आंदोलन चलाया, ठीक है। और देखते ही देखते रानाडे के जो आंदोलन हुआ करता था उसने अखिल भारतीय स्वरूप धारण कर लिया। अखिल भारतीय मतलब अब सिर्फ ये बॉम्बे में ना रहकर बाहर भी निकल आया। देखिए ये है जस्टिस महादेव गोविंद रानाडे। ये महादेव गोविंद रानाडे जो थे ये उस काल में इन्होंने LLB कर रखी थी, समझिए आप बात। सेशन जज हुआ करते थे, सेशन जज ये हुआ करते थे। तो बहुत ही ज्ञानी व्यक्ति ये हुआ करते थे और बहुत ही दयालु ये हुआ करते थे, बहुत ही दयालु जज ये हुआ करते थे। ठीक है, उन्होंने जो उनके आस्तिकता संबंधी जो विचार थे उनको 39 अनुच्छेदों में संकलित एक पुस्तक उन्होंने लिखी, एक आस्तिक की धर्म में आस्था, है ना। एक आस्तिक की धर्म में आस्था, ये पुस्तक किसने लिखी? तो MG Ranade ने लिखी। इसमें अपनी आस्तिकता के बारे में इन्होंने कहा कि हाँ, है ना, एक आस्तिक की धर्म में आस्था, ये किताब किसकी है पूछ लेगी यूपीएससी, किताबों पर बहुत फोकस करती है यूपीएससी, तो यूपीएससी या पीसीएस वगैरह में से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो एक आस्तिक के धर्म में आस्था ये MG Ranade ने लिखी थी। और रानाडे के धर्म और समाज संबंधी जो विचार हुआ करते थे वो निश्चित ही पश्चिमी विचारधारा से प्रभावित थे। देखिए जितने भी यहाँ पर ये जो होंगे समाज सुधारक, इनके विचार पश्चिमी विचारधारा से प्रभावित होंगे, क्योंकि इनको ज्ञान की प्राप्ति कब होती है? जब ये पश्चिमी ज्ञान के संपर्क में आते हैं, जब ये इंग्लिश पढ़ते हैं, लोगों को मतलब एक दूसरे को से लोगों से ये मिलते हैं, तब इनको लगता है कि हाँ देखिए पश्चिम में इस प्रकार से समानता है तो हमारे देश में भी होनी चाहिए। फिर ये सहारा लेते हैं अपने ही ग्रंथों का, ताकि उसको एक वैधता प्राप्त हो जाए। भाई अगर आप आज जाके खुद एक बार दिमाग लगा के सोच के देखिए, आप अगर आप गांव में जाकर कहोगे जाति प्रथा गलत है, ये विधवा विवाह होना चाहिए, बाल विवाह नहीं होना चाहिए, तो लोग कहेंगे दिल्ली जाके पढ़ के आ गया, दो ज्ञान की बातें तो हमें सिखा रहा है, ये कहेंगे। पर अगर आप ये कहो देखो ये देखो ऋग्वेद में ये लिखा है, यजुर्वेद में लिखा है, मनुस्मृति में ये लिखा है, बृहस्पति संहिता में ये लिखा है, जिसमें भी आप कहो, तब लोगों को लगे हाँ भाई बात में कुछ दम है। तो इसीलिए ये इन ग्रंथों का सहारा लिया करते थे। ठीक है, रानाडे का जो सामाजिक सुधार आंदोलन था वो 19वीं सदी के अंत तक सफलतापूर्वक जारी रहता है। 19वीं सदी के अंत तक यानी 1800 जो ईस्वी होती है उसके अंत तक ये जारी रहता है सफलतापूर्वक। ठीक है साहब, सामाजिक सुधार कार्यक्रमों में इनके दो सहयोगी भी हुआ करते थे, एक होते धोंदो केशव कर्वे और विष्णु शास्त्री। तो विष्णु शास्त्री और कर्वे साहब जो थे वो भी इनके साथ में हुआ करते थे। तो ये याद रखना, MG Ranade के साथ कौन थे? विष्णु शास्त्री और धोंदो केशव कर्वे। रानाडे और कर्वे ने विधवा पुनर्विवाह आंदोलन का संचालन भी किया था इन्होंने। देखिए विधवा पुनर्विवाह के लिए ये कर रहे हैं, है ना। और विधवा पुनर्विवाह के लिए और कौन से कौन से व्यक्ति हुआ करते थे उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा एक बार पूरा, वो डिस्कशन ही इस पे होगी कि विधवा पुनर्विवाह पे किसने आंदोलन किया था और किसने कानून बनवाने के लिए कोशिश करी थी, है ना। फिर विधवाओं को शिक्षा देने के लिए विधवा आश्रम की स्थापना भी इन्होंने की। यानी कि अगर विधवा हो गई, अब उसको शिक्षा दे देंगे तो वो कुछ ना कुछ कमाने का उसके पास जो है वो जुगाड़ आ जाएगा, क्योंकि पति तो मर गया है और पति मर गया तो अब उसकी कोई इज्जत नहीं है। तो अगर औरत जो है पहले के समय में स्त्री जो होती थी वो डिपेंडेंट हुआ करती थी अपने पति पे, खाने के लिए, पैसों के लिए, हर चीज़ के लिए, क्योंकि वो तो पढ़ी लिखी होती नहीं थी। इसीलिए तो ये पितृसत्तात्मक सोच वाले लोग स्त्रियों को पढ़ाने के विरोधी हैं। क्यों विरोधी हैं? क्योंकि फिर वो उन पर डिपेंडेंट नहीं हो जाएगी और डिपेंडेंट नहीं रहेगी, और उन पर डिपेंडेंट नहीं रहेगी तो उनकी गुलाम के जैसे वो उनको नहीं रख पाएंगे, है ना। इसीलिए लड़कियों को पढ़ाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
इसलिए नहीं कि वो नौकरी लग जाएगी, नौकरी से मतलब नहीं है, पढ़ने लिखने का सरकारी नौकरी से या नौकरी लगने से मतलब ही नहीं है। ये तो नौकरी तो सिर्फ एक माध्यम है, समझ रहे हैं आप बात, ये तो सिर्फ साधन है, साध्य तो कुछ और है, है ना। और इस आश्रम का उद्देश्य विधवाओं को शिक्षिकाओं, परिचारिकाओं और दाइयों के रूप में प्रशिक्षित करके आत्मनिर्भर बनाना था। आज आत्मनिर्भर भारत अभियान अपने यहाँ चलाया जा रहा है। देखिए कई सालों पहले 19वीं शताब्दी में ही रानाडे साहब और कर्वे साहब ने मिलकर ये आत्मनिर्भर भारत इन्होंने बनाने का अभियान शुरू कर दिया था। किसको? महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए। देखिए आज तक भी बहुत कम ऐसी महिलाएं होंगी जो आत्मनिर्भर हैं, और इसके पीछे सबसे बड़ी दोषी मैं तो खुद महिलाओं को ही मानता हूँ। पुरुष तो हैं, नो डाउट, इसमें कोई डाउट नहीं है, समाज है, पर महिलाएं खुद हैं। कौन महिलाओं की चुगली करता है सबसे ज़्यादा? महिलाएं खुद करेंगी। अगर किसी लड़की को बाहर पढ़ने भेजना है तो उसकी माँ, उसकी बहन, उसके पड़ोसियों में स्त्री जाति ही सबसे ज़्यादा विरोध करेगी, पुरुष से ज़्यादा। ठीक है। रानाडे ने 1877 में पूना सार्वजनिक सभा और 1884 में दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की इन्होंने स्थापना कर दी थी। देखिए एजुकेशन के लिए इन्होंने दक्कन एजुकेशन सोसाइटी बना दी 1884 में, और 1877 में उन्होंने पूना सार्वजनिक सभा की स्थापना कर दी। और फिर भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में ये पूना सार्वजनिक सभा बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। पूना सार्वजनिक सभा जो है दक्कन में जो आंदोलन होते हैं कृषकों के, उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है ये पूना सार्वजनिक सभा, खूब जागरूकता ये फैलाती है। ठीक है, तो ये हमने देख लिया MG Ranade के बारे में। ठीक है, अब आया था वेद समाज। हमने प्रार्थना समाज के बारे में जान लिया कि 1867 में केशव चंद्र सेन जो है बॉम्बे की यात्रा करते हैं और उनकी प्रेरणा से बाद में वहाँ पर आत्माराम पांडुरंग और रानाडे साहब जो है ये लोग मिलके और भंडारकर साहब जो थे, कर्वे साहब, ये सब लोगों ने मिलके किसकी स्थापना कर दी? प्रार्थना समाज की स्थापना। ठीक है, उसके उद्देश्य हमने ऑलरेडी पढ़ लिए। पूना सार्वजनिक <clears throat> सभा की स्थापना इन्होंने करी, साथ ही साथ दक्कन एजुकेशन सोसाइटी इन्होंने बनाई। <coughs> माफ कीजिएगा, उन्होंने विधवाएं जो हुआ करती थी उनकी शिक्षा से संबंधित जो है इन्होंने आश्रम की स्थापना करी। अब देखिए केशव चंद्र सेन बॉम्बे के साथ साथ मद्रास में भी गए थे एक बार, है ना। तो ये मद्रास में वहाँ पर गए तो मद्रास में एक व्यक्ति हुआ करते थे श्रीधरालु नायडू। तो श्रीधरालु नायडू केशव चंद्र सेन के संपर्क में आए और संपर्क में आने के बाद उनके विचारों से वो एकदम इम्प्रेस हो जाते हैं और इम्प्रेस होने के बाद में मद्रास में भी एक इसी प्रकार से एक समाज की स्थापना की जाती है, एक सोसाइटी की स्थापना की जाती है जिसका नाम होता है वेद समाज, है ना। एक आंदोलन वहाँ भी शुरू हो जाता है जिसका नाम होता है वेद समाज। देखिए ये श्रीधरालु जो होते हैं ये केशव चंद्र सेन से इतने ये आप कहो कि इतने इन्फ्लुएंस हो जाते हैं कि फिर वो उनके साथ कलकत्ता जाते हैं और वहाँ जाके उनके साथ संपर्क में रह के उनके विचारों को जानते हैं और फिर वापस आते हैं मद्रास में, और जो ये वेद समाज होता है इसका नाम बदल के ब्रह्मो समाज ही रख देते हैं। तो देखिए यूपीएससी इस प्रकार के क्वेश्चन पूछना भी वो स्टेटमेंट दे देती है, उसकी आदत है कि ऐसा कौन सा समाज है इनमें से या ऐसा कौन सा आंदोलन था जिसने अपना नाम बाद में परिवर्तित करके ब्रह्मो समाज रख लिया था। तो वेद समाज वो हुआ करता था <clears throat> जिसने अपना नाम बाद में परिवर्तित करके ब्रह्मो समाज ही रख लिया था, है ना। तो इसकी स्थापना में देखिए श्रीधरालु नायडू और केशव चंद्र सेन ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। 1864 ईस्वी में ये बना लिया गया था, यानी कि प्रार्थना समाज से पहले ये बना था, ये आपको याद रख लेना है, है ना, क्योंकि ये आपको क्रोनोलॉजी याद होनी चाहिए, क्रोनोलॉजी में लगाने के लिए भी क्वेश्चन बन जाते हैं, ठीक। वेद समाज जो है वो उसका महत्वपूर्ण जो इसकी शिक्षा इकाई क्या हुआ करती थी कि जो हिंदू धर्म है उसके अंदर रहते हुए ही जो ब्रह्म समाज के आस्तिकतावादी विचार हुआ करते थे उनमें ये विश्वास क्या करता था। आस्तिकतावादी जो दर्शन उनके हुआ करते थे हिंदू समाज के अंदर ही रहकर, हिंदू समाज से अलग इनको नहीं होना है, है ना। बाद में श्रीधरालु नायडू ने एक घनिष्ठ सहयोगी इनके हुआ करते थे दोराई स्वामी अयंगर। तो दोराई स्वामी अयंगर भी इनके साथ मिल जाते हैं और उन्होंने यज्ञोपवीत का परित्याग करने की खुलेआम घोषणा कर दी थी। यज्ञोपवीत का मतलब क्या होता है, जो जनेऊ धारण करते हैं ना, तो अयंगर साहब ने, दोराई स्वामी अयंगर ने सार्वजनिक रूप से घोषणा कर दी थी किसकी, जो यज्ञोपवीत होता था उसको उसके त्याग करने की, ठीक है। वेद समाज के सुधार कार्यक्रमों में क्या हुआ करता था, विवाह और अंत्येष्टि के संस्कार जैसे जो धार्मिक कर्मकांड हुआ करते थे ना, उनको इन्होंने अर्थहीन बताया। देखिए विवाह में कितने सारे कर्मकांड होते हैं और अंत्येष्टि में कितने कर्मकांड होते हैं। इधर एक व्यक्ति मर जाता है, उधर तीसरे में देखिए पता नहीं कितने पंडितों को खिलाया जाता है, लोग खाते हैं, फिर वो 11 दिन 12 दिन पता नहीं 13वीं जो होती है उसके बाद कितने सारे लोगों को मृत्यु भोज में खिलाया जाता है। एक व्यक्ति इधर मर गया, उसका दुख होना चाहिए कि उसकी खुशी होनी चाहिए? 11-12 दिन बाद में लोग मिलके और खूब लड्डू खा रहे हैं वहाँ पर बैठ के, समझ रहे हैं आप बात। और जिस घर में मृत्यु हो गई उसके ऊपर तो और बोझ बढ़ गया ना पैसे का, तो है ना। तो इस प्रकार से ये एक आडंबरी तो है, अंधविश्वास है, पाखंड है और क्या है ये। तो इनका इन्होंने विरोध किया था। साथ ही साथ जो जाति पाति के भेदभाव हुआ करते थे उनके परित्याग करने पर भी उन्होंने बल दिया। और जो बहुपत्नी प्रथा हुआ करती थी, यानी एक व्यक्ति बहुत सारी पत्नियां रखा करता था, इस बहुपत्नी प्रथा का भी उन्होंने विरोध किया। बाल विवाह का इन्होंने परित्याग किया और नृत्य कार्यक्रमों और नृत्य को संरक्षण देने से भी इन्होंने कहा कि भाई दूर रहो। ये नृत्य कार्यक्रम जो समा और ये पार्टी वार्टी की जाती है ना ये खूब, तो ये बंद करो भाई, ये गलत बात है। और ये नृत्यांगनाओं को संरक्षण देना भी इन्होंने बंद करो, है ना। तो देखिए अब नृत्यांगनाओं को समर्थन, ये संरक्षण देने वाली बात, इनका जो कंसर्न था ना वो दूसरे दृष्टि से हुआ करता है। आदमी तो कह देगा कि नहीं नृत्यांगनाओं को तो ऐसे नृत्य तो किया करने देना चाहिए, तो गलत बात है, डांसर्स भी होते हैं सही भी होते हैं। तो इनका मतलब क्या था कि जिनको ऐसे जो उस प्रकार से डांस करते हैं, आप समझ रहे हैं ना, जो प्रोफेशनल डांसर नहीं है, ऐसे ये कोई भाई शास्त्र नृत्य कोई करता हो उस प्रकार के डांस को ये कहने के लिए नहीं, जो अश्लील डांस वगैरह किया जाता था उसके ये जो है वो विरोधी हुआ करते थे श्रीधरालु नायडू। ठीक है, विधवा विवाह का इन्होंने समर्थन किया और साथ ही साथ एक अभियान भी चलाया। तो ऐसा पूछ लेगी यूपीएससी कि दक्षिण भारत के ऐसे कौन से समाज सुधारक थे जिन्होंने विधवा विवाह का समर्थन किया और एक अभियान चलाया, तो वो थे श्रीधरालु नायडू। ठीक है, और 1880 के दशक में बाद में देखिए श्रीधरालु नायडू और आयंगर साहब, दोराई स्वामी आयंगर साहब दोनों की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में इनको कोई वेद उत्तराधिकारी होता नहीं है और ये जो ये आंदोलन था इनका वेद समाज ये समाप्त हो जाता है। तो वेद समाज में आपको याद कर रख लेना है 1864 में केशव चंद्र सेन और श्रीधरालु नायडू का नाम तो आप भूलना ही मत, इन दोनों के सहयोग से वेद समाज की स्थापना कर दी जाती है। बाद में 1871 में, यहाँ लिखा नहीं है पर मैं बता दूं, 1871 में इसका नाम जो है वो परिवर्तित कर दिया जाता है और इसका नाम परिवर्तित करके ब्रह्म समाज ही रख दिया जाता है। और दोराई स्वामी अयंगर इनके एक और महत्वपूर्ण सहयोगी हुआ करते थे, परंतु इनकी मृत्यु के बाद में 1880 के बाद में ये आंदोलन समाप्त हो जाता है। और इनके देखिए सुधार ये क्या क्या करते थे, किस बात पर बलता है, ये तो लगभग सबके सेम ही होते हैं। ठीक है, तो वेद समाज हमने देख लिया। ठीक है, अब आ जाते हैं सत्यशोधक समाज। एक महत्वपूर्ण और सबसे महत्वपूर्ण मैं बात करूं ये है ज्योतिबा फुले, बहुत ही इंटेलेक्चुअल पर्सन उस काल में, है ना। तो ज्योतिबा फुले का जन्म हुआ था 1828 ईस्वी में, एक माली परिवार में हुआ था। देखिए 1828 में जब इनका जन्म होता है तब तक तो ब्रह्मो समाज की स्थापना कर चुके होते हैं राजा राममोहन राय, तो यानी ये जूनियर है राजा राममोहन राय से। ठीक, फिर इन्होंने क्या किया, जो शक्तिशाली गैर ब्राह्मण आंदोलन का इन्होंने संचालन किया। गैर ब्राह्मण आंदोलन का मतलब क्या हुआ, यानी कि जो ब्राह्मणवाद हुआ करता था उसके विरोध में इन्होंने आंदोलन चलाना शुरू कर दिया। ब्राह्मणवाद का मतलब क्या होता है, ब्राह्मणवाद जो है वो ब्राह्मणों से अलग है। ब्राह्मणवाद का मतलब होता है कि शूद्र जाति के ऊपर वो थोपना कि आप तो हमारे सेवक हो, है ना, आप पढ़ाई लिखाई नहीं कर सकते, आप हमारी सेवा करोगे, है ना, शहर से बाहर रहोगे, ये तमाम तामझाम चीज़ें, ये होती है ब्राह्मणवाद, है ना। इसका इन्होंने विरोध किया और खूब जोरदार इन्होंने आंदोलन चलाया और उसमें काफ़ी मात्रा तक ये बहुत बड़े हद तक ये सफल भी होते हैं। इन्होंने शिक्षा ग्रहण की और व्यक्तिगत इन्होंने अनुभव किया, साथ साथ जो ईसाई धर्म प्रचारक हुआ करते थे उनके जब ये संपर्क में आए तो इन्होंने हिंदू धर्म के अंतर्गत जो प्रथाएं हुआ करती थी, कुप्रथाएं, उनके ये कट्टर आलोचक उसके बाद में बन जाते हैं। क्योंकि जब ये ईसाई धर्म को पढ़ेंगे और आसपास के जब पढ़ेगा कोई भी आदमी तो वो देखिए जो भी ये होगी कुप्रथाएं, उनका वो आलोचना उनकी करेगा ही। आप भी पढ़ोगे लिखोगे आपको भी गलत लगेगा सब कुछ ये चीज़ें, है ना। जब अभी आपने शुरुआत करी है पढ़ाई की, अगर आप में से कुछ तो ऐसे होंगे जिन्होंने ऑलरेडी पढ़ लिया, आप जब कुछ ऐसे होंगे जिन्होंने अभी अभी शुरुआत करी है, जैसे जैसे आप पढ़ोगे भारतीय समाज के बारे में, विश्व के समाज के बारे में, विश्व के इतिहास के बारे में, किस प्रकार से पश्चिम में प्रबोधन काल आया, ज्ञानोदय वहाँ पर हुआ, भारत में कैसे कैसे हुआ, अलग अलग प्रकार के तार्किक ग्रंथ पढ़ोगे तब आपको लगेगा देखिए ये तो गलत बात है, ये सब कुछ चीज़ें, है ना। तो इन्होंने फिर ये एकदम पूरे कट्टर आलोचक बन जाते हैं। 1854 ईस्वी में ये एक अछूतों के लिए विद्यालय की स्थापना कर देते हैं, क्योंकि ब्राह्मणों वाले विद्यालय में तो इनको पढ़ने नहीं दिया जाता था, सरकारी स्कूल थी उसमें पढ़ने नहीं दिया जाता था, क्योंकि सरकारी स्कूल का मैंने आपको ऑलरेडी बताया था अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत, उसमें उच्च वर्ग के लोगों को शिक्षा देना अंग्रेजों का महत्वपूर्ण उद्देश्य हुआ करता था। फिर उनके थ्रू शिक्षा छन छन के नीचे तक जानी थी, है ना। और अंग्रेजों ने जानबूझकर जो है इसमें शिक्षा में विभेद बनाए रखा, क्योंकि अगर वो वहाँ पर अगर अछूत लोगों को पढ़ने देते, तथाकथित अछूत जिन्हें माना जाता था, वैसे तो कोई होता नहीं है, परंतु वो अगर जाते तो वहाँ पर उच्च वर्ग के लोग शिक्षा धारण ग्रहण नहीं करते, वो तो भाग जाते कि हम नहीं इनके साथ बैठ के शिक्षा नहीं धारण करेंगे, है ना। बाबा साहब अम्बेडकर के साथ तो यही हुआ था। तो इन्होंने अछूतों के लिए अलग से विद्यालय खोल दिया कि मत पढ़ाने दो उनको, मैं पढ़ाऊंगा आपको। तो इन्होंने 1854 ईस्वी में एक अलग से अछूतों के लिए विद्यालय की स्थापना कर दी कि मैं अपना स्कूल खोल रहा हूँ, मुझे कोई स्कूल खोलने से रोक नहीं सकता और मुझे पढ़ाने से कोई रोक नहीं सकता, आप आओ और मैं आपको पढ़ाऊंगा। साथ ही साथ इन्होंने विधवाओं की सहायता के लिए निजी अनाथालय भी इन्होंने खोल लिया था। पहले विधवाओं के साथ बहुत बुरी गति हुआ करती थी, छोटी छोटी उम्र में जो बालिकाएं हुआ करती थी, पहले तो उनका बाल विवाह हो जाता था, उसके बाद में वो जो है वो हो जाती थी, विधवा हो जाती थी। तो विधवा होने के बाद में क्या होता था, उनका सर मुड़वा दिया जाता था, सफ़ेद वस्त्र सिर्फ वो धारण करेंगी और फिर उनकी घर में इज्जत कोई रह नहीं जाती थी। इसलिए उन्होंने देखिए विधवाओं के लिए निजी अनाथालय इन्होंने खोल दिया। तो देखिए शिक्षा के लिए स्कूल खोल दिया, और जो विधवाएं हुआ करती थी उनके लिए इन्होंने एक अनाथालय खोल दिया कि आप आओ और यहाँ रहो उससे सम्मान के साथ, ठीक है। और ज्योतिबा फुले जो थे उन्होंने ब्राह्मणों की जो पुरोहिताई हुआ करते थे उससे इन्होंने घृणा की। पुरोहिताई का मतलब जो अपने आप को उच्च समझे और दूसरों को निम्न समझे, ऐसे लोग अभी भी अपने समाज में हैं। अभी हाल फिलहाल के मैं न्यूज़ में देख रहा था कि गुजरात में एक दलित व्यक्ति होता है, वो घोड़ी पे बैठकर बारात निकाल रहा होता है, तो वहाँ से कुछ दबंग लोग आते हैं, दबंग क्या तथाकथित दबंग है, उसको आके मारने लगते हैं और बताओ कि आप तुम घोड़ी पे कैसे बैठ सकते हो। और ये ऐसे लोग भारत को हिंदू धर्म और हिंदू राष्ट्र बनाने की बात करते हैं, और आप समझो कि भारत को कहते हैं कि हम लोग विकसित हो गए। कहाँ से विकसित हो गए? इनकी अकल तो वैसे विकसित हुई नहीं है। तो इन चीज़ों से ये घृणा किया करते थे।
फिर गैर ब्राह्मण और अछूतों में वो कोई फर्क नहीं समझा करते थे, यानी कुछ लोग ऐसे हैं जो उनको अछूत माना जाता था और कुछ तो ऐसे हैं जो ब्राह्मण नहीं है पर उनको अछूत नहीं माना जाता था, परंतु ये उनमें भेद नहीं किया करते थे कि माना उनको अछूत नहीं माना गया मगर बहुत से मामलों में वो उनसे नीचे ही हैं, उनको नीचे दृष्टि से ही देखा जाता है, नीच दृष्टि से ही देखा जाता है, इसलिए उनमें कोई ये भेदभाव नहीं करते थे गैर ब्राह्मणों और अछूतों में। ये लाइन याद रख लेना आप, है ना। और गरीबों के तो ये इतने अधिक पक्षधर हुआ करते थे कि जब यार्क के ड्यूक आते हैं, ड्यूक क्या होता है, ड्यूक का मतलब होता है प्रिंस का जैसा होता है, है ना। जैसे अपने यहाँ सामंत वामंत होते हैं ना, वैसे ब्रिटेन में वहाँ पर सामंत होते थे, है ना, वेल्स के ड्यूक वगैरह होते हैं। तो ड्यूक ऑफ यार्क यहाँ आते हैं, आर्क या यार्क, तो वहाँ जब ये उनसे मिलने जाते हैं तो ये धोती कुर्ते में मिलने आते हैं उनसे, और ये कहते हैं कि भैया मैं देखो, इसलिए मैं एक सच्चा भारतीय किसानों का वास्तविक प्रतिनिधि हूँ, क्योंकि देखिए मैं किस पोजीशन में वो किसान रह रहे हैं, मैं भी उसी पोजीशन में रह रहा हूँ। और उनके सामने वो ऐसे ही धोती कुर्ते में जाते हैं, क्योंकि इनके सामने जाने के लिए कुछ प्रोटोकॉल होते हैं। जैसे आज भी अगर आप राष्ट्रपति के सामने जाओगे तो आपके कुछ प्रोटोकॉल होते हैं, आप किस प्रकार की जो है वो वस्त्र धारण करके जाते हो, कितनी दूर आपको खड़ा होना है, आप टच नहीं कर सकते, ये सब प्रोटोकॉल होते हैं। तो इन्होंने वो प्रोटोकॉल तोड़ा, जिस प्रकार से गांधी जी ने प्रोटोकॉल तोड़ दिया था, है ना। गांधी जी आगे जाके प्रोटोकॉल तोड़ते हैं, है ना। और दलित वर्गों को शिक्षित करने और उन्हें स्वतंत्र बनाने के लिए और उन्हें जागरूक करने के लिए उन्होंने 1873 में सत्यशोधक समाज की स्थापना कर दी थी। समझ रहे हैं आप बात? सत्यशोधक समाज की स्थापना 1873 में इन्होंने कर दी, ताकि जो भी दलित वर्ग है उनको शिक्षित किया जा सके, उनको स्वतंत्र बनाया जा सके और उन्हें अपने अधिकारों के प्रति जागरूक बनाया जा सके। इस समानता का आपका अधिकार है, है ना। आप जरूरी नहीं है कि आप किसी गुलाम मुल्क में पैदा हुए हों तो आप गुलाम ही हो, है ना। वो डायलॉग नहीं है मर्द मूवी का, मैं गुलाम मुल्क में पैदा जरूर हुआ हूँ मगर मेरे दिल ने ना कभी गुलामी कबूल की है और ना कभी करेगा। हाँ ठीक है, आगे आते हैं। और अपनी ब्राह्मण विरोधी गतिविधियों को संगठित रूप में प्रसार देने के लिए उन्होंने दो आलोचनात्मक ग्रंथ ये लिखते हैं, जो कृतियाँ लिखते हैं, जिसमें एक होता है सार्वजनिक सत्य धर्म पुस्तक और एक होता है गुलामगिरी, है ना। एक होता है सार्वजनिक सत्य धर्म और एक होता है गुलामगिरी। इनमें से गुलामगिरी जो है ये बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक है। अगर आपको वक्त मिले तो ये गुलामगिरी जरूर पढ़िएगा। अगर गुलामगिरी पुस्तक आप नहीं पढ़ सकते हो तो गुलामगिरी के बारे में कोई वीडियो ही आप देख लीजिएगा, आपको बहुत ज्ञान मिलेगा, कितनी तार्किक बातें इसमें लिखी हुई है, है ना। इस पुस्तक को मैंने थोड़ा सा इसकी समरी टाइप मैंने पढ़ी, बहुत तार्किक बातें इसमें लिखी हुई है, बहुत आपके दिमाग के ताले खुलेंगे, है ना। इसमें ये बहुत सारे तर्क देते हैं जो ये जो पाखंड होते हैं, ढोंग होते हैं, उनके खिलाफ कि ये ऐसा है वैसा है, है ना। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो ये आर्यों को ये तो विदेशी बताते हैं और बताते हैं कि यहाँ के मूल जो हैं वो यहाँ के जो यहाँ के जो अनार्य लोग वो हैं यहाँ के मूल जो लोग, उनका ये सम्मान करते हैं। जिनको राक्षस बता दिया जाता है हमारे हिंदू ग्रंथों के द्वारा, उनका ये सम्मान करते हैं। जैसे राजा बलि हो गए, वो उनको ये असली जो है वो योद्धा मानते हैं, असली वीर मानते हैं, असली भारत के नेता उनको मानते हैं, ये देवता मानते हैं, है ना। वक्त मिले तो जरूर पढ़िएगा गुलामगिरी। फिर देखिए, ये तो थे ज्योतिबा फुले, साथ ही साथ इनकी पत्नी हुआ करती थी, धर्मपत्नी सावित्रीबाई फुले। ये अपने पति से भी महान, देखिए कितनी महान जोड़ी रही होगी और कितना महान वो घर रहा होगा जिसमें इतने महान महान पर्सनैलिटीज़ रही होगी। ये है जीवन का उद्देश्य, नौकरी लगना जीवन का उद्देश्य नहीं है, ये एक महान व्यक्तित्व बनना ये उद्देश्य है। और वो व्यक्तित्व कब बनेगा? जब आप पढ़ोगे लिखोगे। अगर आप नहीं पढ़ोगे लिखोगे तो सिर्फ जीवन में इंस्टाग्राम की रील्स चलाते चलाते आपका जीवन गुजर जाएगा, पता तक नहीं लगेगा कहाँ गए, क्यों पैदा हुए, क्यों मर गए, कोई पता नहीं लगेगा आपको, है ना। इसलिए पढ़ना ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए नहीं कि नौकरी लगनी है। तो सावित्रीबाई फुले जो है, इनका जन्म 1831 में हुआ था और इनके पिता का नाम खंदोजी नेवेसे हुआ करता था, माता का नाम लक्ष्मीबाई हुआ करता था। ये कोई नहीं पूछेगा आपको ऐसा, ठीक है। 1841 ईस्वी में ज्योतिराव फुले के साथ, जिनको ज्योतिबा फुले भी कहते हैं, तो ज्योतिराव फुले के साथ इनका विवाह हो जाता है, ठीक। और सावित्रीबाई फुले ऐसी महिला, पहली महिला थी जिन्होंने भारत के पहले बालिका विद्यालय इन्होंने स्थापना करी और उसकी ये प्रिंसिपल बनी, पहली महिला प्रिंसिपल, और जिन्होंने बालिका विद्यालय की स्थापना कर दी, है ना। साथ ही साथ पहले किसान स्कूल के भी संस्थापक हुआ करते थे। और ज्योतिराव को महाराष्ट्र और भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति के रूप में जाना जाता है ज्योतिराव फुले को। और उनको महिलाओं और दलित जातियों का शिक्षित करने में प्रयास के लिए भी जाना जाता है ज्योतिराव फुले को, मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया। ज्योतिबा फुले नाम से वो विख्यात हो जाते हैं ज्योतिराव फुले, और सावित्रीबाई के संरक्षक, गुरु और समर्थक माने जाते हैं। यानी ये अपना गुरु किसे मानती है? ज्योतिबा फुले को, यानी अपने पति को ये अपना गुरु मानती है, है ना। देखिए कुछ पति ऐसा भी होते हैं जो सिखाते हैं कुछ, है ना, सारे पति एक जैसे नहीं होते, तो वो सारी पत्नियां भी एक जैसे नहीं होती। गुरु मानना मतलब गुलाम बनना नहीं है, आप सम्मान कर रहे हो उनका, वो सम्मान के लायक हैं। तो सावित्रीबाई फुले अपना गुरु मानते हैं किसे? ज्योतिराव फुले को, अपने पति को। और अपने जीवन को एक मिशन की तरह इन्होंने जिया और विधवा विवाह, छुआछूत मिटाना और महिलाओं की मुक्ति और दलित महिलाओं को शिक्षित बनाने के लिए उन्होंने बहुत महत्वपूर्ण प्रयास किए। बालिका शिक्षा के लिए उन्होंने विद्यालय बनाया, उसकी ये प्रिंसिपल बनी, है ना। ये कवयित्री भी हुआ करती थी और मराठी की इन्हें आदि कवयित्री के रूप में भी जाना जाता है, ठीक है। फिर देखिए उन्होंने महिला विद्यालय के लिए विद्यालय की स्थापना भी करती हैं, बालिका विद्यालय की उन्होंने स्थापना करी और 1848 ईस्वी में पुणे में अपने पति के साथ मिलकर विभिन्न जातियों की 9 छात्राओं को उन्होंने लिया और महिलाओं के लिए एक विद्यालय की स्थापना इन्होंने कर दी 1848 ईस्वी में। इनकी शादी कब हुई थी? 1841 में। 7 साल के भीतर तो इनका कोऑर्डिनेशन इन्होंने बना लिया था, है ना। और एक वर्ष में सावित्रीबाई और महात्मा फुले 5 नए विद्यालय खोलने में सफल हो जाते हैं। खूब विद्यालय खोलते हैं कि शिक्षा जब तक नहीं मिलेगी दलित लोगों को, आगे नहीं बढ़ पाएंगे। मैं कह रहा हूँ दलित नहीं, अगर किसी को भी शिक्षा नहीं मिली है पशु समान है वो, उससे बढ़िया पशु है। मैं हालांकि ये बोल रहा हूँ इतनी बड़ी बात, पर हाँ, जिसको शिक्षा नहीं मिली है वो आदमी पशु तुल्य ही है। और इसके लिए जो तत्कालीन सरकार होती है, ब्रिटिश सरकार, वो इन्हें सम्मानित भी करती है। और एक महिला प्रिंसिपल के लिए 1848 में एक बालिका विद्यालय चलाना कितना मुश्किल रहा होगा, इसके बारे में आपको बताऊंगा। कैसे मुश्किल रहा होगा कि जब ये अपने घर से अपने विद्यालय के लिए निकलती थी तो ये दो साड़ियाँ लेके निकलती थी, यानी एक साड़ी तो पहन के और एक साड़ी जो है वो अपने बस्ते में लेके निकला करती थी। क्यों? क्योंकि रास्ते में जो तथाकथित अपने आप को उच्च जाति के मानने वाले ब्राह्मण लोग और जो ब्राह्मणवाद से ग्रसित लोग जो थे वो इनके ऊपर पत्थर मारते थे, इनके ऊपर गोबर फेंकते थे। फिर विद्यालय जाके इनको साड़ी चेंज करनी पड़ती थी और ये फिर भी यही कहते थे कि हे ईश्वर, इन्हें माफ़ करना, ये नादान नहीं जानते हैं कि ये क्या कर रहे हैं। और इन्होंने फिर भी अपना काम जारी रखा। आज आपको कोई दो ताने मार दें कि आप पास नहीं हुए, पढ़ाई नहीं हुई, तो आप आत्महत्या की सोचने लगते हैं। सोच के देखिए कितनी महान पर्सनालिटीज हुआ करती थी। इनसे कुछ आप शिक्षा ग्रहण कीजिए, ठीक है। बाद में देखिए इनका निधन हो जाता है 1897 ईस्वी में प्लेग की वजह से, क्योंकि ये बाद में देखिए इन्होंने विधवा के लिए कार्य किया, बालिका शिक्षा के लिए कार्य किया, परंतु महाराष्ट्र में जो है वहाँ पर प्लेग फैल जाता है 1897 के आसपास, है ना। तो वहाँ पर प्लेग में फिर ये लोगों की सेवा कर रही होती है और प्लेग जो होता है वो प्लेग तो एक संक्रामक रोग होता है, तो इनको भी वो रोग हो जाता है और उसकी वजह से, प्लेग की वजह से इनकी मृत्यु हो जाती है। तो देखिए कितना महान इनका जीवन रहा है। शिक्षा मिलने वाली रही कि नहीं रही है। तो महान महान अगर महिलाओं की बात अगर करें आपसे तो लोग सिर्फ रानी लक्ष्मीबाई का नाम ले लेते हैं कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई महान है। ये हैं उनसे महान, इनका कोई नाम नहीं लेता, झांसी की रानी का सिर्फ नाम लिया जाता है। वो महान है, पर ये देखिए कितनी महान है, इन्होंने समाज में कितनी कोशिशें करी हैं। वो तो सिर्फ अपने राज्य के लिए लड़ती हुई मरी हैं, मगर ये देखो अपने समाज में इन्होंने और दूसरों की सेवा करते करते मरी हैं। प्लेग के जो मरीज हुआ करते थे उनकी सेवा करते करते मरी हैं। ऐसे ही महिलाओं को याद किया जाना चाहिए, महिला दिवस जब मनाया जाता है तब, ठीक। फिर देख लेते हैं हम आर्य समाज के बारे में। एक मिनट पानी पी लूँ। तो आर्य समाज की स्थापना करने वाले होते हैं मूल शंकर। अब आप कहोगे सर हमने तो दयानन्द सरस्वती सुना है, तो जो मूल शंकर हुआ करते थे यही बाद में दयानन्द सरस्वती के नाम से जाने जाते हैं। और इनका जन्म 1824 में काठियावाड़ गुजरात में होता है और वहाँ पर मोरबी नाम का एक छोटा सा प्रांत हुआ करता था, उस काल में एक रजवाड़ा हुआ करता था, वहाँ पर इनका जन्म होता है मोरबी में, गुजरात में, है ना। मोरबी जो है वहाँ पर टाइल्स बहुत बनाई जाती है, टाइल्स उद्योग के लिए प्रसिद्ध है। तो ब्राह्मण परिवार में इनका वहाँ पर जन्म होता है और यही बालक मूल शंकर आगे चलकर दयानन्द सरस्वती के नाम से प्रसिद्ध होता है।
21 वर्ष की उम्र में जब यूपीएससी की एग्ज़ाम देने के ये योग्य ही होते हैं, तब ये युवावस्था में ही घर से ये चले जाते हैं कि भाई मेरा ये शादी वादी में मेरा कोई मन नहीं है, है ना। क्योंकि उस काल में देखिए घर पे रहना, अब आर के जैसे इंस्टाग्राम तो था नहीं कि बैठ के रील चलाते रहते बैठ के, तो इनको घर में इनका मन नहीं लगा, तो ज्ञान की खोज के लिए ये बाहर चल पड़ते हैं। और बाद में ये 15 वर्ष तक भटकते रहते हैं और मथुरा आ जाते हैं। मथुरा आकर इनको एक गुरु मिलते हैं, अंधे होते हैं गुरु, नेत्रहीन, स्वामी विरजानंद। तो स्वामी विरजानंद के ये शिष्य बन जाते हैं और स्वामी विरजानंद से ये 2.5 वर्ष तक ज्ञान हासिल उनसे करते हैं, वेदों का ज्ञान उनसे प्राप्त होता है इनको। स्वामी विरजानंद देखिए वो अंधे होते हैं, नेत्रहीन होते हैं, फिर भी उनको वेदों का ज्ञान होता है। उनसे ये 2.5 साल तक, 2.5 साल का कोर्स इनका होता है, तो 2.5 साल के कोर्स उनसे करते हैं। और उसके बाद में गुरु दक्षिणा के रूप में स्वामी विरजानंद जी इनसे कहते हैं कि बेटा एक मेरा काम कर दो गुरु दक्षिणा में, अब आपको आपका ये काम होगा कि आप जाके भारत में वेदों की दार्शनिक जो भी व्याख्याएं हैं और भारत में जो भी समाज में जो कुरीतियाँ फैली हुई हैं उस कुरीतियों को दूर करने का अब मिशन आपका होगा। तो इन्होंने कहा भाई गुरुजी आप किया गया सिर मत्थे। तो ये उस काम में फिर शुरू हो जाते हैं और जीवन पर्यंत जो है ये महर्षि दयानंद सरस्वती अपना काम जो है वो अपने गुरु को दिया हुआ वचन निभाते रहते हैं। अब वेदों और भारतीय दर्शन का ये गहन अध्ययन करते हैं और ये इस निष्कर्ष पर पहुंच जाते हैं कि आर्य जो जन हुआ करते थे वही श्रेष्ठ हुआ करते थे और वेद ईश्वरीय ज्ञान है और भारत भूमि एक विशिष्ट भूमि है और सबसे महान है। नो डाउट भारत भूमि एक विशिष्ट भूमि है और महान है, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। इसलिए इसी आधार पर बाद में ये 1875 ईस्वी में ये स्थापना कर देते हैं आर्य समाज की मुंबई में। तो जगह और ईयर आपको याद रखना है, जगह और ईयर 1875 में स्थापना कर दी जाती है मुंबई में। तो देखिए 1828 में ब्रह्म समाज, ठीक है, 1864 में वेद समाज, 1867 में प्रार्थना समाज, आत्माराम पांडुरंग आरजी रानाडे वाला, एमजी रानाडे वाला, माफ कीजिएगा, ठीक है। उसके बाद में 1873 में सत्यशोधक समाज, ज्योतिबा फुले वाला, और 1875 में कौन सा, ये जो अभी हम पढ़ रहे हैं, ठीक है।
तो आर्य समाज की स्थापना कर दी जाती है मुंबई में 1875 ईस्वी में। ये सन और साथ ही साथ कब की गई थी ये आपको याद रखना है। क्रोनोलॉजी में यूपीएससी बनवाने के लिए पूछ लेगी। और देखिए मैं जिस चीज़ पे जोर देके कह रहा हूँ कि ये याद रख लेना बेटा, वो तो कर ही लेना, फिर मास्टर को मत बोलना कि आपने नहीं बोला था या आप इतना सारा कैसे याद रखते हैं, हमने तो सारा ही पढ़ाया, आप तो इसमें से क्वेश्चन आ गया। एग्जाम के बाद में मैं डिस्कस करूंगा क्वेश्चन पेपर की, देखो मेरा पढ़ाया हुआ कहाँ से कहाँ से आया, फिर मैं आपको बताऊंगा कि देखिए इस चीज़ पर मैंने बल दे के बोला वो क्वेश्चन आया है ना। और कुछ ही बाद में आर्य समय बाद में आर्य समाज का मुख्यालय स्थापित कर दिया जाता है लाहौर में। लाहौर आज के पाकिस्तान में पड़ता है। स्वामी दयानंद ने अपने शेष 8 वर्ष जो है वो आर्य समाज का प्रचार करने में ही बिता दिए, उपदेश देने में, पुस्तकें लिखने में और भारत भर में आर्य समाज को संगठित करने में ही अपना समय बिताते हैं। और वेदों का अनुवाद इन्होंने किया और सत्यार्थ प्रकाश हिंदी भाषा में इन्होंने कौन कौन से ग्रंथ लिखे, तो देखिए वेदों का अनुवाद इन्होंने किया। सत्यार्थ प्रकाश नामक जो हिंदी भाषा में इन्होंने एक बुक लिखी सत्यार्थ प्रकाश, पूछ लेगी यूपीएससी सत्यार्थ प्रकाश इसमें से किसकी बुक है, राजा राममोहन राय की है। और ऑप्शन दे देगी ऐसे दयानंद सरस्वती की, ज्योतिबा फुले की, तो ज्योतिबा फुले की क्या है, उनकी किताब का नाम गुलामगिरी और इनका नाम है सत्यार्थ प्रकाश। फिर वेद भाष्य भूमिका और वेदों पर एक परिचयात्मक टीका जो हुआ करती थी, और वेद भाष्य, यजुर्वेद, ऋग्वेद के मुख्य अंशों की संस्कृत में वैदिक टीका इन्होंने लिखी। टीका लिखना मतलब उसके ऊपर टिप्पणी लिखा करते थे, है ना। और आर्य समाज का संदेश का इन्होंने प्रचार किया। और हालांकि ये मुंबई में उतना सफल नहीं हो पाता है, पश्चिम भारत में उतना सफल नहीं हो पाता है, मगर पश्चिमोत्तर भारत में ये खूब सफलता हासिल करता है। खासकर पंजाब और लाहौर वाला जो इलाका हुआ करता था वहाँ पर ये खूब जो है सफलता हासिल करता है। और कुछ समय तक उत्तर प्रदेश, गुजरात और राजस्थान में भी इसको सफलता प्राप्त होती है। और दयानंद सरस्वती ने वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था, तो ये आपको याद रख लेना है। वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था, तो उन्होंने दिया था दयानंद सरस्वती ने। और भारत का आधार स्तंभ वेदों को बता दिया कि आधार स्तंभ भारत का कौन है, वेद ही हैं, है ना। और इन्होंने बताया कि हिंदू धर्म और वेद जिन पर भारत का पुरातन समाज टिका हुआ है वो शाश्वत है, अपरिवर्तनीय है, धर्मातीत है और दैवीय है। ये याद रखना। वेदों को अपरिवर्तनीय किसने माना, तो दयानंद सरस्वती ने वेदों को अपरिवर्तनीय माना था। राजा राममोहन राय ने तो उनको परिवर्तनीय माना था कि वेदों में भी कुछ गलत हो सकता है या उनमें भी सुधार हो सकता है, परंतु इन्होंने बोला कि वेदों में जो लिखा है वो ही सही है। तो ये देखिए यहाँ ये अतिवाद पर आ जाते हैं, यहाँ मैं थोड़ा सा इनकी बातों से सहमत नहीं हूँ, ठीक है। और इन्होंने वेदों की ओर वापस चलो का इन्होंने नारा दिया था कि वेदों की ओर वापस चलो। और जो वेदों को ही ये प्रमाणिक ग्रंथ मानते हैं, उसके बाद में जो परवर्ती हिंदू धर्म ग्रंथ होते हैं ना, जैसे कि पुराण वगैरह, उन पुराणों को ये नकार देते हैं कि इन पुराणों की वजह से ही भारत में जो हिंदू समाज है उसके अंतर्गत ये जो कुप्रथाएं आई हैं वो उसी वजह से आई हैं। वेदों को सिर्फ प्रमाणिक ग्रंथ मानते हैं, उसके बाद वाले जो ग्रंथ होते हैं उनको प्रामाणिकता को ये स्वीकार नहीं करते हैं, है ना। जैसे कि मूर्ति पूजा, है ना, और इस प्रकार की जो अंधविश्वास वगैरह हुआ करते थे वो इन्हीं पुराणों की वजह से आया था, है ना। जैसे विष्णु पुराण, तमाम पुराण हुआ करते हैं उनकी वजह से। और आर्य समाज के समाज सुधारक कार्यक्रमों में अब देख लेते हैं कि क्या क्या इनके कार्यक्रम होते हैं। इन्होंने चतुर्वर्ण समाज हुआ करता था उसको जन्म के बदले कर्म के आधार पर स्वीकार किया। यानी समाज में होते हैं चार वर्ण, यहाँ ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र, दुनिया जानती है। तो इन्होंने कहा कि ये जन्म के आधार पर नहीं होना चाहिए, यानी कि ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण और क्षत्रिय का बेटा क्षत्रिय ही होगा, जरूरी नहीं है। शूद्र का बेटा भी क्षत्रिय या शूद्र का बेटा भी ब्राह्मण हो सकता है, इन्होंने ये कहा। यानी जन्म के आधार पर नहीं, कर्म के आधार पर इन्होंने चतुर्वर्ण समाज को स्वीकार किया। तो ये आपको याद रखना है ये वाली बात कि ये चतुर्वर्ण समाज को स्वीकार करते हैं। अगर सिर्फ इतना भी आ जाए और दूसरी वाली बात नहीं भी दे कि जन्म के आधार पर नहीं कर्म के आधार पर, तो भी आपको सत्य मानना है कि इन्होंने चतुर्वर्ण समाज व्यवस्था को स्वीकार किया था। सामाजिक और शैक्षिक मामलों में ये स्त्री और पुरुष की शिक्षा के समानता जो है, स्त्री और पुरुष की समानता के पर ये बल दिया करते थे। साथ ही साथ छुआछूत, जाति भेद, बाल विवाह का ये विरोध किया करते थे। विधवा पुनर्विवाह और अंतर्जातीय विवाह का ये समर्थन किया करते थे कि विधवा पुनर्विवाह होना चाहिए, अंतर्जातीय विवाह भी होना चाहिए, है ना। और दयानन्द सरस्वती ने आर्य समाज को सामाजिक आचार संहिता तथा नैतिक मूल्य के साथ प्रस्तुत किया था कि उसमें नैतिक मूल्य पर इन्होंने बल दिया, अपने समाज जो हुआ करता था उसके धर्म प्रचार में नैतिक मूल्य पर इन्होंने बल दिया। तो इनके बारे में याद इतने रख लेना है महत्वपूर्ण, और तो सबकी कॉमन कॉमन चीज़ें इनके क्या है कि वेदों की ओर लौटो, और वेदों को अपरिवर्तनीय इन्होंने माना और वेदों को छोड़कर किसी दूसरे ग्रंथ को इन्होंने प्रमाणित नहीं माना, पहली बात। साथ ही साथ इन्होंने चतुर्वर्ण व्यवस्था को इन्होंने माना, चतुर्वर्ण व्यवस्था को इन्होंने स्वीकार किया, पर जन्म के आधार पर नहीं, कर्म के आधार पर। अगर सेंटेंस से बन जाए कि दयानन्द सरस्वती ने जाति प्रथा का विरोध किया और चतुर्वर्ण व्यवस्था को स्वीकार किया, तो हाँ जाति प्रथा का विरोध करते हैं, छुआछूत का विरोध भी करते हैं, है ना, बाकी सारे चीज़ें सेम है। और 1875 ईस्वी में दयानन्द सरस्वती द्वारा स्थापित आर्य समाज ने जाति प्रथा का बहिष्कार किया और साथ ही साथ जो चतुर्वर्ण जो विभाजित वैदिककालीन हिंदू समाज है उसको पुनर्जीवित करने का इन्होंने प्रचार प्रसार किया कि चतुर्वर्ण जो समाज है वो उसको बढ़ावा दिया जाना चाहिए, वो होना चाहिए, है ना। शूद्रों के लिए इन्होंने कहा कि भाई धर्म ग्रंथ पढ़ने का अधिकार उनको भी, शूद्रों को भी होना चाहिए, क्योंकि जाति ये कर्म के आधार पर तो वर्ण व्यवस्था मानते हैं, इसलिए उन्होंने बोला कि शूद्रों को भी पढ़ने का अधिकार होना चाहिए धर्म ग्रंथों को। और आर्य समाज में देखिए स्त्री पुरुषों की समानता पर इन्होंने बल दिया, बल तो देते ही हैं। और ये यहाँ पर आपको याद रखना, एक तो गौरक्षणी सभा इन्होंने बनाई और एक शुद्धि आंदोलन इन्होंने चलाया था।
यहीं से जो है ये थोड़े से कंट्रोवर्सी में आ जाते हैं। गोरक्षणी सभा और शुद्धि आंदोलन इनके द्वारा चलाया गया था। तो गोरक्षणी सभा किसके लिए? गायों की रक्षा के लिए ये चलाते हैं। और उस काल में देखिए मैंने आपको बताया था ऑलरेडी कि जो धीरे धीरे धार्मिक सुधार हो रहा था वो धार्मिक पुनरुत्थानवाद में और फिर धार्मिक उन्माद में बदल जाता है। और जो सुधार के बाद अब तक अपने समाज में हुआ करती थी, अब आके धीरे धीरे हर एक चीज़ को सुधार ना करके उसमें उसको सही ठहरा दिया जाता है शास्त्रों के आधार पर कि देखो शास्त्रों में ऐसा लिखा हुआ है और हम ही महान हैं, है ना। और यही चल के बाद में देखिए ये गायों की सुरक्षा वाला मामला आने लगता है और 1892-93 में दंगा होता है, गायों के गौ रक्षा के लिए दंगे होते हैं उत्तर भारत में पूरे, और इसमें जो है आर्य समाज एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। गोरक्षणी सभा की स्थापना कर देता है। शुद्धि आंदोलन ये चलाते हैं। शुद्धि आंदोलन का मतलब क्या कि अब तक जो हिंदू धर्म को छोड़कर दूसरे धर्मों में जा चुके हैं, दूसरे धर्मों को ग्रहण कर चुके हैं, वो वापस से हिंदू धर्म में जिनको वापस लाया जा सके, है ना। तो ये उसके लिए शुद्धि आंदोलन इन्होंने चलाया था। इसका भी खूब विरोध होता है, इसकी वजह से भी ये कंट्रोवर्सी में आ जाते हैं। और एक लेक्स लोकी एक्ट याद रखना आप, लेक्स लोकी एक्ट, ये लेक्स लोकी एक्ट हुआ क्या हुआ करता था? तो इस लेक्स लोकी एक्ट के द्वारा ब्रिटिश सरकार ने <clears throat> जिन्होंने हिंदू धर्म से अपना धर्म परिवर्तित कर लिया है उनको भी संपत्ति में पूरा पूरा विरासत में अधिकार दे दिया था। इससे पहले क्या हुआ करता था कि अगर हिंदू धर्म वाले ने मान लीजिए दूसरा धर्म चेंज कर लिया, कोई भी XYZ, तो अब उसको उसकी जो विरासत संपत्ति हुआ करती थी ना, उस उत्तराधिकार की संपत्ति में उसका कोई हिस्सा नहीं होता था। परंतु ब्रिटिश सरकार ने ये लेक्स लॉकी एक्ट पारित करके ये कह दिया कि भैया नहीं, अगर धर्म परिवर्तित भी आपने कर लिया तो भी वो संपत्ति आपकी ही रहेगी। तो इसका भी खूब विरोध होता है। उसके बाद में देश भर में देखिए इन्होंने 1899 में इन्होंने क्या, ये तो 1893 में ही चल बसे थे, ये याद रखना आपको। तो देखिए 1833 में कौन चल बसते हैं? 1833 में चल बसते हैं राजा राम मोहन राय। और 1893 नहीं, 1883 में ही, माफ कीजिएगा, 1883 में ही दयानंद सरस्वती चल बसते हैं। फिर 1899 दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूलों की स्थापना भी की जाती है, DAV, Dayanand Anglo Vedic school जो है उनकी स्थापना देश भर में की जाती है। और ये पंजाब वाले क्षेत्र में खूब जो है ये आर्य समाज फलता फूलता है। और लाला लाजपत राय का आपने नाम सुना होगा, तो लाला लाजपत राय जो है वो भी इस आर्य समाज से प्रभावित थे और उससे जुड़े हुए थे। हाँ, तो आज देख लिया हमने बहुत सारे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण धार्मिक सुधार आंदोलनों के बारे में जानकारी हासिल कर ली है। एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। इनको मेंस प्री कहीं पे भी क्वेश्चन बन सकता है, है ना। तो आपको बस वो यूज़ करना आना चाहिए कि हाँ मैं किस प्रकार से इस ज्ञान का इस्तेमाल करके जैसा भी क्वेश्चन पूछा जाए उसको तथ्यों को तोड़ मरोड़ के और चीज़ों को मैं उसमें लिख पाऊँ। अब वो कैसे होगा, वो धीरे धीरे आपको प्रैक्टिस से ही वो आएगा। तो चलिए आज का लेक्चर यहीं समाप्त कर देते हैं। और इस लेक्चर की अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप जाइए LERNIFY Unlocking Knowledge के नाम से टेलीग्राम पे अपना चैनल है, यहाँ से आप स्कैन कर सकते हैं और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दिया हुआ है जहाँ से आप चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और भी अगर आपका कोई भाई बंधु दोस्त सखा कोई पीसीएस की तैयारी कर रहा हो, यूपीएससी की तैयारी कर रहा हो, एसएससी की किसी की भी तैयारी कर रहा हो, देखिए माना फैक्ट कुछ हो सकते हैं कि कम हो मेरे वीडियोस में, परंतु कंसेप्ट भर भर के हैं, तो वो फैक्ट आपको तभी याद होंगे जब बैकग्राउंड और कंसेप्ट आपका क्लियर होगा। तो पहले आपको ये कहानी के तौर पर समझना पड़ेगा, उसके बाद फैक्ट जो है, वैसे बहुत सारे फैक्ट तो मैं पढ़ाता ही हूँ, पर एकदम बहुत सारे और भी फैक्ट पढ़ने हैं तो पहले कंसेप्ट तो आपका क्लियर होना चाहिए ना। और कुछ ऐसे लोग हों आपकी नज़र में जो कुछ नहीं करते हैं, निठल्ले बैठे रहते हैं, इंस्टाग्राम ही सारे दिन जीवन में चलाते रहते हैं, वही उनका उद्देश्य रह गया, तो उनको भी आप रिकमेंड कर सकते हैं, है ना। और आपको कोई सलाह लेनी हो या कोई सलाह देनी हो तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं और बड़े ही लोकतांत्रिक ढंग से हम अपने इस छोटे से परिवार को आगे बढ़ाएंगे। नमस्ते, धन्यवाद।